That time I got reincarnated as a slime के सीजन थ्री में आप सभी का स्वागत है। सो एपिसोड वन के स्टार्ट में यहाँ पे रिमरू हम लोग को बता रहा होता है कि वर्ल्ड प्रोग्रेस यहाँ पे एंड होने को आई है एंड रिमरू ने क्लेमैन को फाइनली हरा दिया है। वो साथ साथ में ये भी बताता है कि वर्ल्ड प्रोग्रेस एंड होते ही यहाँ पे लियोन ये कहता है कि उसका काम यहाँ पे खत्म हो गया एंड वो वापस जा रहा है। इसके बाद वो वर्ल्ड प्रोग्रेस के पोर्टल से अपने घर वापस लौट जाता है। साथ साथ में रिमरू हमें ये भी बताता है कि वैलेंटाइन और उसके साथ जो उसका बटलर था वो भी वापस लौट जाते हैं। रिमरू बता रहा होता है उनके लौटने के बाद यहाँ पे फाइनली वर्ल्ड प्रोग्रेस एंड हो जाती है एंड डिनर का यहाँ पे टाइम हो जाता है। डिनर पे यहाँ पे सारे डिमन लॉर्ड्स के लिए ब्लैक वर्ड टाइगर का स्यूट बना होता है। रिमरू उसे खाता है और कहता है, ये तो सच में लाजवाब है, मैंने ऐसा कभी भी कुछ नहीं खाया। वो रेफेल से रिक्वेस्ट करता है कि इसकी रेसिपी रेफेल ज़रूर से ढूंढे। फ़िलहाल वो देखता है कि मिलिम यहाँ पे बिना कंट्रोल करे यहाँ पे पूरे पकौड़ों की तरह खा रही है। तो रिमरू कहता है, शायद से यहाँ पे मैनेज की ज़रूरत नहीं है। तभी रिमरू नोटिस करता है कि मिलिम यहाँ पे अल्कोहल पीने वाली है। तो रिमरू उसे रोकते हुए कहता है कि तुम्हारे लिए नहीं है। उसे मिलिम कहते हैं, क्यों नहीं? मैंने इतना अच्छा नाटक करा। क्लेमैन को इतना बुरा फंसा है कि उसे लग रहा था कि मैं उसके कब्जे में हूँ। रेगुल बाय द वे यहाँ पे मिलिम से पूछता है कि आखिर उसने ये सब नाटक क्यों करा? और वो यहाँ पे क्लेमैन को आसानी से मार भी तो सकती थी। जिसे मिलिम कहती है, अगर वो ऐसा करती तो उसे रिमरू से यहाँ पे वन ऑन वन फाइट करने का मौका ना मिलता। फ़िलहाल जैसे ये बात रिमरू सुनता है, वो इसके यहाँ पे अल्कोहल छीनते हुए कहता है, ये तुम्हारे लिए नहीं है। हालाँकि क्रिम्सन यहाँ पे रिमरू से कहता है, मेरे हिसाब से ये हीरोजेनिया किंगडम के ग्रेव से बनाई गई है। जिसपे रिमरू कहता है कि वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस्ड हुआ कि उसको मालूम पड़ गया। साथ साथ में वो ये भी कहता है हीरोजेनिया की वजह से आप हम लोग इसको काफ़ी यहाँ पे ज़्यादा क्वांटिटी में बना सकते हैं। इसी बात वेल्ड्रा कहता है कि इस बात पे तो मैं और पीने वाला हूँ। इस पे रिमरू कह रहा होता है कि तुम्हें यहाँ पे सबर और थोड़े से मैनर्स आने चाहिए वेल्ड्रा। फ़िलहाल डेनो यहाँ पे एक ही सिप लेता है अल्कोहल की, लेकिन फिर भी उसकी यहाँ पे तबीयत खराब होने लग जाती है। इस पे यहाँ पे रमरिस कहते हैं कि तुम तो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो। फ़िलहाल ड्रैगुल कह रहा होता है कि अगर वैलेंटाइन और लियोन यहाँ पे होते तो उनको भी काफ़ी पसंद आता। फ़िलहाल तभी रिमरू को याद आता है कि उसको वैलेंटाइन से काफ़ी सवाल भी पूछने थे, लेकिन अब की वो नहीं है तो वो बाद में पूछ लेगा। अभी यहाँ पे रेफेल बताती है कि उसने सारे सारे रेसिपीज को यहाँ पे एग्जामिन कर लिया है और लकीली वो सारी सारी चीज़ें वापस से बनाई जा सकती है। फ़िलहाल अगली सीन में हम लोग देखते हैं कि रामने से कुछ ज़्यादा ही पी लिया है और अब वो चलने के कंडीशन में पे बची ही नहीं है। अगली सीन हम लोग यहाँ पे जूरा टेम्पेस्ट के देखते हैं, जहाँ पे सब लोग मेहनत कर रहे होते हैं, लेकिन जैसे उन्हें मालूम पड़ता है कि रेमरू समा वापस आने वाले हैं, वो सब उसकी तैयारी में जुट जाते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि रेमरू, शियोन, वेल्ड्रा और रंगअप वापस आ रहे हैं। रेमरू के एंटर करते ही सब लोग उसके सामने झुक जाते हैं और उसे यहाँ पे इज़्ज़त देने लग जाते हैं। रेमरू बोल रहा होता है, हे गाइस, तुमने ये सब कब प्लान कर लिया और ये सब कब प्रैक्टिस कर लिया? फ़िलहाल तभी रिगुट भागते हुए आता है और वो यहाँ पे रेमरू को कंग्रेट्स करता है कि वो फाइनली ऑक्टाग्राम को अब एक फाइनल मेंबर बन चुका है। बगल में यहाँ पे डियाब्लो भी होता है और वो भी यहाँ पे शुभकामनाएँ दे रहा था। वो कह रहा होता है कि उसे बहुत ही खुशी है कि रेमरू यहाँ पे बिना किसी चोट पहुँचे यहाँ पे वापस लौट आया है। फ़िलहाल यहाँ पे रेमरू यहाँ पे डियाब्लो से पूछता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो और तुम्हें तो फेलमेंट में होना चाहिए था। इससे पहले डियाब्लो जवाब दे पाता, रिगुट बीच में टपक जाता है और कहता है, अभी आपको आराम करना चाहिए, सबसे पहले वो करिए। तभी यहाँ पे गोबिची यहाँ पे कुछ स्लाइम जैसी चीज़ें लेके आती है। हमें मालूम पड़ता है कि तो रिमरू शेप में यहाँ पे पुडिंग्स है। रिमरू इसे देखे काफ़ी एक्साइटेड होता है और कहता है, ये तो कमाल है, ये तो मेरे जैसे दिख रहे हैं। गोबिची कह रही होती है कि उसे माफ़ कर देना क्योंकि शोना ने ये सब नहीं बनाया है, लेकिन उसे उम्मीद है कि रिमरू को ये पसंद आएगा। वेल्ड्रा कह रहा होता है कि मेरे हिसाब से तुम मेरे लिए भी लाई होगी। जिसे गोबेची कहती है, ऑफकोर्स मैं आपके लिए भी लाई हूँ वेल्ड्रा समा। हम लोग यहाँ पे नोटिस करते हैं कि डियाब्लो के पास जो यहाँ पे स्लाइम होता है या फिर पुडिंग होती है, वो उसे यहाँ पे वेल्ड्रा को दे देता है। जिसे वेल्ड्रा कह रहा होता है कि तुम अपने बात पक्के हो, मुझे तुम पसंद आए। अब रिमरू यहाँ पे डियाब्लो से पूछता है कि उसने ऐसा क्यों करा? तो डियाब्लो बता रहा होता है कि ये उसने पेमेंट दी है वेल्ड्रा को डियाब्लो को इन्फॉर्मेशन देने के लिए। तो अब रिमरू पूछता है, एक सेकेंड, कैसी इन्फॉर्मेशन वेल्ड्रा? अब जैसे ही ये बातें वेल्ड्रा तक पहुँचती है, वो बेचारा इतना शॉक हो जाता है। रिमरू कह रहा होता है, तभी मैं सोचूं कि यहाँ पे डियाब्लो को मालूम कैसे पड़ा कि मैं वर्ल्ड प्रोग्रेस में गया हूँ और वहाँ पे क्या सीन हुआ। वो कह रहा होता है कि तुम कितने में बिके, एक डेजर्ट, दो या फिर तीन। फ़िलहाल जैसे ही रिमरू यहाँ पे तीन का नाम लेता है, यहाँ पे वेल्ड्रा ओवर रिएक्ट कर जाता है। जिस पे रिमरू बोलता है हाँ मैं समझ गया तुम तीन में बिक गए, फ़िलहाल तुमको तो खाना खाने की ज़रूरत भी नहीं है, तुम ऐसे ही ज़िंदा रह सकते हो। जिससे वेल्ड्रा कह रहा है कि ऐसी बात नहीं है, मैं खाना यहाँ पे अपने पसंद के लिए खाता हूँ, ना कि ज़िंदा रहने के लिए। वो यहाँ पे काउंटर करते हुए कहता है, अरे रिमरू तुम भी तो बिना खाना खाए ज़िंदा रह सकते हो ना, तो फिर तुम क्यों खा रहे हो? इसमें वो बात वहीं पे अटक जाती है और डियाब्लो शॉन से पूछता है कि उसने अपना काम अच्छे से करा या फिर नहीं। इसमें शॉन बोली होती है कि उसने काम अपना बहुत ही बेहतर से करा है और तुम जैसे डियाब्लो तुम्हें यहाँ पे चाय सर्व करनी ज़्यादा अच्छी आती है, फ़िलहाल तुम्हारे काम का क्या हुआ? इसमें डियाब्लो कहता है कि उसका जो काम मिला था वो बहुत ही परफेक्टली चल रहा है और इसमें कोई भी गड़बड़ नहीं है। रिमरू यहाँ पे पूछता है कि तुम यहाँ पे हो तो कोई दिक्कत तो नहीं होगी और सच में क्या सब कुछ प्लान के अनुसार चल रहा है? जिसमें डियाब्लो बोलता है कि हाँ सब कुछ वापस प्लान के अनुसार चल रहा है, वैसे मैं वहीं पे रहता लेकिन वेल्ड्रा ने कहा कि रिमरू वापस आ रहा है तो मैं आपको देखने यहाँ आ गया। अब बेचारा वेल्ड्रा फिर से फंस जाता है क्योंकि उसने यहाँ पे डियाब्लो को इन्फ्लुएंस करा यहाँ पे आने के लिए। इसके बाद रिमरू उसके पीछे जाता है और कहता है वेल्ड्रा तुमने ऐसा क्यों करा? वेल्ड्रा कह रहा होता है कि उसने डियाब्लो को बता दिया क्योंकि उसे आपको देख के काफ़ी खुशी मिलती। रिमरू यहाँ पे चिल्लाते हुए कहता है कि वेल्ड्रा तुम बेवकूफ़ हो क्या, तुमसे किसने कहा ऐसा करने के लिए? वो उसकी पुडिंग छीनते हुए कहता है कि तुम्हें एक हफ़्ते तक कोई भी पुडिंग नहीं मिलेगी। जिसके बाद बेचारा वेल्ड्रा का दिल टूट जाता है एंड वो कोने में बैठ के सोचने लग जाता है कि उसने ऐसा क्यों करा। फ़िलहाल रिमरू पूछ रहा होता है कि शॉन ने उन लोग की जो हालत करी थी उसके बाद तुम क्या उन्हें रिकवर भी कर पाए? इस बात पे शॉन बड़ी खुश लग रही थी। अब इसके क्या खुशी की बात है वो आगे मालूम पड़ेगा। डियाब्लो बताता है बाय द वे सबसे पहले मैंने जो काम करा था वो उन्हें हील करने का था। अब हम यहाँ पे पास्ट में जाते हैं जहाँ पे योम, म्यूएन और डियाब्लो फेलमेंट के लिए जा रहे होते हैं। डियाब्लो यहाँ पे कह रहा होता है सच में शॉन ने बिल्कुल रहम नहीं करा और बहुत ही बुरा पीटा है तुम लोग को। उन लोग के ऊपर यहाँ पे हीलिंग मैजिक करते हुए कह रहा था आई होप तुम लोग सही हो जाओ। तो डियाब्लो कहता है क्या बात है, शॉन की पिटाई पे तो यहाँ पे हीलिंग मैजिक भी काम नहीं कर रहा। फ़िलहाल वो कहता है कि अब मैं यहाँ पे अपनी पावर यूज़ करने वाला हूँ तो थोड़ा सा यहाँ पे सह लेना। जिसके बाद उस कार्ट में से यहाँ पे रोशनियाँ निकलने जाती हैं। बगल में योम कह रहा होता है कहीं डियाब्लो उन लोग को पहुँचने से पहले ही मार ना दे। तभी हम यहाँ पे इस प्रीस्ट को देखते हैं जो कि वापस रिकवर हो जाता है। वो यहाँ पे डियाब्लो को थैंक्स करते हुए कह रहा था कि आप महान हो। तभी डियाब्लो कहता है अरे हाँ तुम भी बचे हुए हो, क्या नाम था तुम्हारा? रामिन? नहीं नहीं राजिन। हम यहाँ पे एक बॉक्स देते हैं जिसके अंदर से राजिन बोल रहा था पहले आप प्लीज़ मेरे किंग को रिकवर कर दो। इस पे डियाब्लो बोलता है क्या बात है, तुम्हारे पास एक ख्वाहिश है तुम्हारी, लेकिन तुम्हें पता है ना कि मैं इसके लिए बहुत ही भारी यहाँ पे प्राइस लेता हूँ। राजिन यहाँ पे डियाब्लो को देखते हुए बोल रहा था हाँ मैं भूल भी कैसे गया, ये उन सात प्रीमोडियल में से एक है, वो भी टॉप लेवल का, और मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा कि ये किसी मॉन्स्टर को यहाँ पे सर्व कर सकता है। वो कह रहा होता है एक ऐसा डीमन लॉर्ड जिसकी सारी पावर सीडन है और किसी को नहीं पता वो कितना ज़्यादा पावरफुल है, और किंगडम ऑफ़ एलिमेंट ने उसके ऊपर अटैक करके एक सोते हुए शेर को जगा दिया है और ये तो होना ही है। हमें मालूम पड़ता है कि इन लोगों की ये हालत यहाँ पे श्योर नहीं करी थी जब ये सब लोग यहाँ पे प्रिजन में बंद थे। फ़िलहाल यहाँ पे डियाब्लो राशन को रिकवर कर देता है और राशन कह रहा होता है कि मैं आज से आपको सर्व करने वाला हूँ डियाब्लो समा, प्लीज़ मुझे अपना लीजिए। इस पे डियाब्लो कहता है ये हुई ना बात, याद रखना तुम मुझे बिट्रे ना करो। इस पे राशन कहता है ऑफकोर्स मैं आपको एक लॉयल मेंबर बन के बनाऊँगा। उसी टाइम यहाँ पे आर्क बिशप जो कि यहाँ पे वेस्टर्न होली चर्च का एक प्रीस्ट था वो भी नीचे गिर जाता है और कहता है कि मैं भी आपको सर्व करना चाहता हूँ।
ये सब यहाँ पे इनका किंग देख रहा होता है, जिसकी हालत बहुत ही बुरी थी। वो कह रहा होता है कि ये लोग एक टाइम पे मेरे रॉयल सर्वेंट थे। अगली सीन में हम यहाँ पे शॉन को देखते हैं जो कि कह रही होती है, तुम सबने यहाँ पे रिमरू समय के हाथ में खून लिपटा दिया है, तुम सबको इसकी सजा ज़रूर मिलेगी। और रिमरू जब इनसे मिलने आता है तो वो कह रहा होता है कि तुम लोग की किस्मत में यही लिखा है, अब जो जो इससे इनका किंग एडमिरिस कह रहा होता है कि मेरे हिसाब से राशन सही कर रहा है, इसके सिवा इसके पास और भी कोई ऑप्शन नहीं है। इसके बाद वो भी यहाँ पे डियाब्लो से कहता है कि मैं यहाँ पे किंगडम ऑफ़ एलिमेंट का किंग एडमिरिस ये वादा करता हूँ कि मैं आपको सर्व करना चाहता हूँ। इसके बाद यहाँ पे डियाब्लो एक ईविल लाभ देता है, जैसे उसका प्लान यहाँ पे सक्सेसफुल हो रहा हो। वो कहता है वेल then मेरे हिसाब से मुझे तुम्हें भी ट्रीट करना पड़ेगा। फ़िलहाल तुम लोग को चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरी यूनिक स्किल तुम लोग को मुझे बिट्रेल करने ही नहीं देगी। फ़िलहाल योम यहाँ पे दूसरे कार्ड से पूछता है, अरे वो लोग ज़िंदा तो है ना, तुमने मुझे मार तो नहीं दिया? इस पे डियाब्लो कहता है, योम तुम फ़िक्र मत करो, वो लोग बहुत ही सही सलामत है। योम यहाँ पे बहुत ही डरा हुआ लग रहा था, क्योंकि उसे पता था कि डियाब्लो कुछ भी कर सकता है। अगली सीन में हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे किंगडम ऑफ़ हेलमेट के लोग जमा हो रखे थे। ये लोग अपनी किंग की ये कंडीशन देख बहुत ही डर चुके थे और सोच रहे थे, ऐसा कैसे हो गया? वो लोग कह रहे होते हैं, क्या ये सब वो किंग ने करा? वो मॉन्स्टर वाले नेशन का किंग? उसी टाइम वहाँ पे राजन जाता है, लेकिन ये लोग बोलते हैं, अरे शोगो, बाकी लोग कहाँ पे है? इस पे राजन बताता है कि वो राजन है, भले ही वो वहाँ पे शोगो के शरीर में है और वो लोग बड़ी मुश्किल से ही ज़िंदा बचे हैं। इसमें इस पूरी भीड़ की हड़बड़ी बच जाती है और ये लोग पूछने लग जाते हैं कि बाकी लोग कहाँ पे हैं। लाली मिनिस्टर कहता है कि शांत हो जाओ और राजन सबसे पहले बात सुनो। राजन बताना शुरू करता है कि जैसे यहाँ पे बहुत छुट गई थी, एक बहुत ही अनोखी चीज़ हुई। इस वॉर की वजह से यहाँ पे एक दूसरे ड्रैगन को यहाँ पे ज़िंदा कर दिया गया। ये लोग सोच रहे होते हैं, क्या कह रहे हो, वो इविल ड्रैगन वापस ज़िंदा कैसे हो गया? जबकि वेस्टर्न नॉलेज ने कहा था कि उन लोगों ने उसे खत्म कर दिया था। इसमें रासन कहता है कि हाँ, उन लोगों ने कहा तो था, लेकिन वो कभी भी मरा नहीं था। इस वॉर की वजह से वो वापस ज़िंदा हो गया। इनमें से एक मिनिस्टर होता है जो कि यहाँ पे रासन तरफ़ बहुत ही शक की निगाहों से देख रहा होता है। इसका नाम कार्लोस होता है। रासन कह रहा होता है कि उसके ज़िंदा होने की वजह से मॉन्स्टर्स की यहाँ पे आर्मी और हमारी आर्मी यहाँ पे एक बार भी वहाँ से गायब हो गई। जैसे मानो कि उनको किसी ने यहाँ पे गायब कर दिया हो। वो तो कहो यहाँ पे चैंपियन योम की वजह से हम लोग ज़िंदा बच गए। इस पे लोग कहते हैं, क्या कह रहे हो, चैंपियन योन ये कौन है? इसके बाद यहाँ पे योम और बाकी सब यहाँ पे आते हैं और कहते हैं, माफ़ करना हमें देरी हो गई आने में। कार्लोस कह रहा होता है, तुम जैसे कॉमनर यहाँ पे बिना इजाज़त के अंदर कैसे घुस गए, बाहर जाओ यहाँ से। इस पे राजन कहता है, कार्लोस शांत हो जाओ, इन्होंने हमारी जान बचाई है। ये लोग कह रहे होते हैं, क्या कह रहे हो, इन लोगों ने तुम्हारी जान बचाई है। तभी इनके बीच में यहाँ पे प्रीस्ट आता है और बताना शुरू करता है कि जब उस वॉर की वजह से यहाँ पे ड्रैगन स्पॉन हो गया था और उस खतरनाक वेल्डर से सब लोग मारे जा रहे थे, वो ड्रैगन इतना ज़्यादा पावरफुल था कि उसके जो भी पास जा रहा था वो गायब हो जा रहा था और उससे बचना नामुमकिन था। हम लोगों ने तो हार मान ली थी, लेकिन तभी हम दोनों के बीच में यहाँ पे एक बहुत ही अल्टीमेट बीन आता है जो कि उसके आँखों में देख के उससे बात कर रहा था। रासन बताता है कि उन दोनों ने हार मान ली थी और वो लोग मरने के लिए तैयार थे, लेकिन उस टाइम उनके बीच में यहाँ पे जीरो टेम्पेस्ट लीडर रिमरू आता है। वो बताता है कि यहाँ पे रिमरू समय ने वेल्डर को समझाया और यहाँ पे मनाने पे मजबूर कर दिया कि वो हमें यहाँ पे छोड़ दे। ये सब बातें डियाब्लो पीछे सुन रहा था, बड़ा खुश हो रहा था। एट द एंड उसकी किंग की यहाँ पे तारीफ़ हो रही है। ये दोनों कहते हैं, क्या कह रहे हो, हमने तो सुना था कि वेल्डर की आँखों में जो भी देखता है वो तबाह हो जाता है, और तुम कह रहे हो कि एक मॉन्स्टर ने जो कि एक स्लाइम है उसने उसको मना लिया। प्रीस्ट ये भी कह रहा होता है कि जब वहाँ पे वेल्ड्रा नहीं था, रिमरू यहाँ पे ड्रैड के साथ यहाँ पे काम करता था। क्या तुम लोग भूल गए कि वो ग्रेट फॉरेस्ट ऑफ़ जूरा का लीडर है? इस पे लोग कहते हैं, हमको लगा कि वो मज़ाक कर रहा है, लेकिन क्या वो सच में ग्रेट फॉरेस्ट ऑफ़ जूरा का लीडर है? ये बातें सुन के डियाब्लो को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि ये लोग रिमरू को बहुत ही नीचा दिखा रहे थे। बेचारे राजन के पसीने छूट रहे थे क्योंकि उसे पता था कुछ भी गलत हुआ तो डियाब्लो से जान से मार देगा। वो कहता है हाँ बिल्कुल, ये सब सच है। रिमरू यहाँ पे ड्रायड्स और साथ में बेल्टो के साथ यहाँ पे काफ़ी अच्छी दोस्ती बना के चलता है। ये तीनों का यहाँ पे मुँह खुला का खुला था कि उन लोगों ने किससे पंगा ले लिया है। ये बंदा कह रहा होता है, तब तो अच्छा होगा अगर हम उसे फाइट ना करें और उससे यहाँ पे दोस्ती बना के चले। जिसके बाद यहाँ पे योम बोलना शुरू करता है वेल वेल तुम लोग यहाँ पे डरो मत, रिमरू यहाँ पे बहुत ही फ्रेंडली है। योम बताता है कि उसने तो रिमरू के साथ मिलकर यहाँ पे ऑक लॉर्ड को भी हराया था। इस पे यहाँ पे कार्लोस कहता है अच्छा ऐसी बात है क्या, तो फिर ठीक है, हम लोग की डिस्कशन मीटिंग तुम लोग बाद में आ जाना, आप भी हमारा टाइम वेस्ट मत करो। इस पे योम कहता है अरे कहाँ जा रहे हो कमजोर, वो फ्रेंडली था लेकिन अब नहीं। वो बताना शुरू करता है कि तुम लोगों ने रिमरू के किंगडम की तरफ़ वॉर छेड़ी है और तुम लोग के वॉर की वजह से रिमरू के बहुत ही क्लोज फ्रेंड्स यहाँ पे मारे गए हैं और उस टाइम वो बहुत ही ज्यादा गुस्सा है, जो कि सुन के कार्लोस यहाँ पे गुस्सा फूट जाता है और वो कहता है तुम जैसे कॉमनर ऐसी बातें कैसे कर सकते हो, अच्छा होगा यहाँ से निकल जाओ नहीं तो मैं तुम्हें मार डालूँगा। तो ये सब सुनने के बाद यहाँ पे बेचारे डैब्लो का गुस्सा बहुत ही ज्यादा बढ़ चुका था और किसी भी सेकंड फूट सकता था। राजन कहता है कार्लोस चुप हो जाओ। योम कहता है तुम्हें शांत रहने की जरूरत है, सर याद करो कि तुमने क्या करा है, तुमने तो यहाँ तक ये भी नहीं बताया कि तुम लोग हमारी तरफ़ वॉर छेड़ने वाले हो और बिन बुलाए यहाँ पे अदर वर्ल्डर्स को भेज दिया हम पे अटैक करने के लिए और हमारी इज़्ज़त को नीचे गिराने के लिए। योम कहता है वो तो कहो मैंने रेनबो से बात करके तुम लोगों को बचाने की बात कर दी, नहीं तो तुम तो मारे जाते। इस पे कार्लोस कहता है तुम जैसा आम इंसान हमारे किंगडम पे बात कैसे कर सकता है, तुम्हें तो यहाँ पे सजा मिलनी चाहिए। बेचारा डियाब्लो बहुत ज्यादा गुस्सा हो चुका था और अब तो लग रहा था किसकी खैर नहीं। अभी राजन कहता है कार्लोस बेवकूफ चुप हो जाओ। उसके ऊपर अटैक करते हुए कहता है तुम्हें नहीं पता कि हम लोग किस कंडीशन से गुजरे हैं बेवकूफ। हम देखते हैं कि कार्लोस यहाँ पे पूरी तरह से जान चुका था और अब बाकी लोगों को मालूम पड़ गया था कि ये बात सीरियस है, मजाक की नहीं है। अब यहाँ पे बेचारे डियाब्लो का गुस्सा थोड़ा शांत हो रहा था। फिलहाल यहाँ पे रीजन बताता है कि योम ने बड़ी ही मुश्किल से हम तीनों को छुड़वाया है रिमरू के हाथ से, नहीं तो हम लोग तो यहाँ पे प्रिजन में बंद थे। वो ये भी बताता है कि तुम लोग देख सकते हो कि वेल्ड्रो के यहाँ पे क्लोज जाते ही हमारे राजा का क्या हुआ। ये लोग कहते हैं कि ये सही कह रहा है, हमारे किंग को इतनी बुरी तरह मारा गया है कि उसके ऊपर हीलिंग मैजिक भी यहाँ पे काम नहीं कर रहा। इनका ये मिनिस्टर कहता है हमें इन लोग का यहाँ पे सुझाव सुन लेना चाहिए, वैसे भी हम लोग मारे जाएँगे नहीं तो। इस पर डियाब्लो कहता है बड़ा अच्छा डिसीजन लिया, अब मैं तुम्हारे किंग को वापस रिपेयर कर देता हूँ। ये सारे सारे सिपाही कह रहे होते हैं तुम यहाँ पे कैसे आए और कब आए। इस पे डियाब्लो कहता है माफ करना लेकिन तुम लोग बहुत ही कमजोर थे और मुझे लगा कि तुम लोग से लड़ना बेकार है। वो यहाँ पे किंग को फुल हील करते हुए कहता है वैसे मेरा नाम डियाब्लो है और मैं यहाँ पे रिमरू समा का एक रॉयल बटलर हूँ। इन दोनों की आँख खुली की खुली थी और पूछ रहे थे ये कैसा पोशन है जो कितनी बड़ी बीमारी को हील कर पा रहा है। इसमें डियाब्लो बताता है कि ये फुल हीलिंग पोशन है और ये तो हमारे यहाँ पे नेशन में बहुत ही कॉमन है। हम देखते हैं कि यहाँ पे किंग पूरी तरह से हील हो जाता है और उसके बॉडी के सारे पार्ट्स वापस आ चुके थे। डियाब्लो कह रहा होता है वेल मेरे हिसाब से अब मुझे तुम लोग को ये बताना चाहिए कि रिमरू ने हमें क्या कहा है। वो बताता है कि रिमरू ने यहाँ पे तुम लोग के लिए तीन ऑप्शन भेजे हैं जो कि तुम लोग को मानना ही मानने पड़ेंगे, इसमें तुम लोग कुछ भी मना नहीं कर सकते। ये सुन के ये मिनिस्टर कह रहा होता है क्या कह रहे हो, उन्होंने हमारे लिए ऑप्शंस भेजे हैं। डियाब्लो बताता है पहला ऑप्शन बहुत ही सिंपल है, तुम लोग जो भी चीजें खत्म हुई है उनकी भरपाई करो, पैसे दो और किंग को अपने थ्रोन से हटा दो। दूसरा ऑप्शन है कि तुम लोग यहाँ पे हमारे किंगडम के नीचे आ जाओ और हमारी बातें मानो। और तीसरा ऑप्शन है कि वॉर कंटिन्यू रहेगी। ये तीनों ये बात सुन के कहते हैं सच में लग रहा है कि रिमरू बहुत ही गुस्से में है। डियाब्लो कहता है वेल मेरे हिसाब से इतना काफी रहेगा, तुम लोग के पास एक हफ्ता है। ये मिनिस्टर कहता है एक हफ्ता ये तो बहुत ही कम है। डियाब्लो कह रहा होता है शांत हो जाओ, वैसे भी मेरा गुस्सा कभी भी फूट सकता है। लेकिन फिर भी ये बंदा कह रहा होता है हमें बाकी किंगडम्स के यहाँ पे लोगों को बुलाना होगा तभी हम कुछ कर पाएंगे।
डियाब्लो फिर से कहता है, मैंने पहले ही बोल दिया है, मेरा गुस्सा यहाँ पे सर पे चढ़ रहा है। क्या तुम लोग अपनी मौत से डर नहीं लगता? वो कहता है कि रिमरू के लिए तुम लोग कुछ भी नहीं हो। वो चाहे तो तुम लोग को अभी के अभी खत्म कर सकता है, इसलिए ध्यान से फैसला करना। अब हम लोग यहाँ पे प्रेसिडेंट में आते हैं और डियाब्लो बता रहा होता है कुछ इस तरह से उसने सब लोग को मैनिपुलेट करा। रिमरू कहता है, क्या तुमने सच में उस भयानक बॉडी को सबको दिखाया था? जिसपे डियाब्लो कहता है हाँ वो इतनी बुरी तरह से घायल हो चुका था कि सब लोग देख के डर चुके थे और उनको मारना बहुत ही आसान था। ये सुनकर शॉन बड़ी खुश हो रही थी क्योंकि एट दी एंड उसने इतनी बुरी तरह पीटा था इन लोग को। डियाब्लो बोलता है, मैंने उनसे ज़्यादा पैसे नहीं मांगे, बस ten thousand stellar gold coins मांगे हैं। रेनबो की चाय यहाँ पे उगल जाती है और वो कहता है ten thousand stellar gold coins. Raphael बता दी कि ये वन ट्रिलियन यन के बराबर है। रिमरू कह रहा होता है, क्या ये सच में इतना ज़रूरी था? इस पे डियाब्लो कहता है, ये करना ज़रूरी था। वेल उनके पास सिर्फ़ सिर्फ़ एक ही रास्ता है। वो कहता है कि वो लोग तो वर्क कभी भी नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि उनकी पूरी आर्मी यहाँ पे खत्म हो चुकी है और उनके यहाँ पे चिचड़े मिनिस्टर्स जो हैं, वो कभी भी हमारे किंगडम के नीचे काम नहीं करना चाहेंगे। तो उनके पास सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही यहाँ पे ऑप्शन बचता है और वो ऑप्शन ये है कि वो लोग भरपाई करे और साथ साथ में उनके किंग को थ्रोन से हटा दे। डियाब्लो बता रहा होता है कि जब उनके किंग उनके थ्रोन से हटेगा तो सारा सारा बोझ एक इंसान के ऊपर पड़ जाएगा। उसके बाद काफ़ी चीज़ें काफ़ी ईजी हो जाएँगी। ये सारी बातें यहाँ पे शॉन सुन रही होती है, लेकिन उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि लोग क्या बातें कर रहे हैं। रेमरू कहता है, क्या तुम्हें सच में लगता है कि वो लोग इतना ज़्यादा यहाँ पे भरपाई कर पाएँगे? इसमें डियाब्लो कहता है, बड़ी ही आसानी से, क्योंकि गोल्ड कॉइन्स जो होते हैं, उन्हें यहाँ पे नॉर्मल मार्केट में चलाना बहुत ही मुश्किल होता है। तो I know कि उनके पास काफ़ी गोल्ड कॉइन होंगे। वो बताता है बाय the way जहाँ पे था कि एक बंदे पे सारा फोर्स आएगा। और वो और कोई नहीं, यहाँ पे किंग होगा एडमिरिस वो बताता है, जबकि उसके सारे सारे नाइट्स यहाँ पे मारे जा चुके हैं तो उसके पास अपने आप को बचाने का कोई भी रास्ता नहीं होगा। रिमरू कहता है, इसका मतलब उसके पास सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही यहाँ पे ऑप्शन बचेगा, जो कि है यहाँ पे किंग योम के साथ अपना अलायंस फॉर्म कर लेना। वो कहता है, अगर वो यहाँ पे योम से अलायंस फॉर्म नहीं करता तो वो मारा जाएगा, और अगर वो करता है तो इसका मतलब वो हमारे नेशन के साथ भी अलायंस फॉर्म करेगा। और डियाब्लो कहता है, बिल्कुल सही, यही मेरा पूरा परफेक्ट प्लान है। रिमरू यहाँ पे डियाब्लो कहता है, तुमने काफ़ी अच्छा काम करा है, बस ध्यान रखना कुछ भी गड़बड़ ना हो। और वो यहाँ पे नोटिस करता है कि वेल्डर बेचारा बगल में बैठ के रो रहा होता है, क्योंकि आज का उसका जो यहाँ पे डेजर्ट था वो उसे मिला ही नहीं। तो रेमरू यहाँ पे कहता है, इसका कुछ नहीं हो सकता। और वो यहाँ पे अपनी मैजिक से डेजर्ट बनाता है और वेल्डर के सामने रख देता है। इससे वेल्डर खुश हो जाता है और कहता है, रेमरू तुम मेरे सच्चे दोस्त हो। फ़िलहाल डियाब्लो कह रहा होता है, उनको यहाँ पे एक हफ़्ते के अंदर यहाँ पे फैसला करना ही होगा उन्हें क्या करना है। वैसे भी काफ़ी मज़ा आने वाला है। रेमरू कहता है, बस ध्यान रखना कुछ भी यहाँ पे गड़बड़ ना हो। और गाइस यहीं पे ये एपिसोड एंड हो जाता है। आप लोगों को सीज़न थ्री का पहला एपिसोड कैसे लगा कमेंट्स में बताना। एंड सब्सक्राइब कर दो इसका अगला एपिसोड देखने के लिए। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.